एक और ट्रैप जो कि बहुत पॉपुलरली बैंक यूज़ करता है वो इंश्योरेंस का ट्रैप होता है। दोस्तों, अगर आपने कभी Home loan के लिए अप्लाई किया है तो आपने नोटिस की होगी कि बैंक उस लोन को इंश्योर करने की इंटरेस्ट जताता है और ये लीगल है because bank अगर आपको लोन दे रहा है और वो एसेट जब तक आप पूरी तरीके से लोन प्रीपे नहीं करते हो वो उसके नाम पे रहता है, तो उसको अपनी इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने का पूरा अधिकार है। तो इस वजह से वो आपको कहेगा कि आप एक Home loan protection insurance ले लें। सो मान के चलते हैं आपने 30 लाख रुपए या 35 लाख रुपए की Home loan ली है और उस पर आपको कुछ अस्सी हज़ार से लाख रुपए तक का सिंगल प्रीमियम का एक Home loan protection insurance के लिए पे करने के लिए बैंक सजेस्ट करेगा। अब बैंक आपसे ये कहेगा कि अगर आपके पास इतनी अमाउंट नहीं है पे करने के लिए तो हम उसको डायरेक्टली आपके लोन अमाउंट में ऐड कर देंगे। तो जो आपकी 30 लाख की लोन थी अभी वो 1 लाख रुपए से बढ़ गई है because 1 lakh रुपए का भी आपको Home loan protection insurance का प्रीमियम पे करना है। तो मतलब आपको उस प्रीमियम अमाउंट पे भी अभी इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। सो, इसके पीछे क्या ट्रैप है? देखिए, ट्रैप ये है दोस्तों, पहली चीज कि आप जब भी ओके इंश्योरेंस लेते हैं और वो भी एकदम से सिंगल प्रीमियम पे करके, तो पहला नुकसान इसमें आपका ये हो जाता है कि आप जब जब आगे चलकर वो Home loan प्रीपे करते जाते, जैसे जैसे आपकी बैलेंस रिड्यूस होते जाती है वैसे वैसे आपकी इंश्योरेंस की कवरेज भी रिड्यूस होते जाएगी। दूसरी चीज़ जो आपको बैंक नहीं बताता है वो ये है कि जब आप वो लोन ट्रांसफ़र करते हैं किसी और लेंडर के पास, because अगर आपको कोई बेटर रेट कहीं ऑफर की जा रही है बैंक में, तो अगर आपने वो लोन को ट्रांसफ़र किया उस नए वाले लेंडर के पास, तो आपका जो इंश्योरेंस है, वो जो इंश्योरेंस का जो कॉन्ट्रैक्ट है वो इमीडिएटली सीज हो जाता है। तो इंश्योरेंस आपके लोन के साथ ट्रांसफ़र नहीं होता। तो मतलब आप जब भी नए लेंडर के पास जाते हैं, जब भी आप अपना लोन ट्रांसफ़र करते हैं, तो वहाँ पे भी आपको अलग से फिर इंश्योरेंस लेना पड़ता है। मतलब यहाँ पे जो आपने प्रीमियम भरा 1 लाख रुपए का, वो डूब गया। ये आपको बैंक नहीं बताएगा। और इसी के साथ ही साथ तीसरी चीज़ जो आपको जानना ज़रूरी है कि देखिए, इंश्योरेंस बैंक आपको बिल्कुल इंसिस्ट कर सकता है, that is as I said it is legal, but then वो बैंक से ही लेना है आपको, ऐसा कहीं पे भी कोई लॉ नहीं है। मतलब अगर आप अलग से एक टर्म प्लान ले लेते हैं जिसका प्रीमियम आप मंथली भी भर, अगर you know भरना चाहे तो भी आप भर सकते हैं। और मैं तो यही चीज़ में बिलीव करता हूँ कि जब आप इंश्योरेंस लेते हैं, टर्म प्लान भी लेते हैं, अगर आप उसको थोड़ा-थोड़ा करके पे करें अपने कन्वीनियंस के हिसाब से, अपने अफोर्डेबिलिटी के हिसाब से, तो वो आपके पॉकेट के लिए हमेशा एक you know it would give you relief.
It would not be a stress because यहाँ पर सिंगल प्रीमियम में आपको एक साथ एकदम से इतना पे करना है, वो भी बैंक फाइनेंस करके उस पर आपको इंटरेस्ट चार्ज करता है, तो इससे ज़्यादा एक्सपेंसिव अफेयर और कुछ हो ही नहीं सकती। तो यहाँ पर आपके पास ऑप्शन है कि आप बाहर से अलग से टर्म प्लान ले सकते हैं, जहाँ पर आप थोड़ा-थोड़ा मंथली करके भी प्रीमियम पे कर सकते हैं। मे बी ये थोड़ा सा शायद एक्सपेंसिव अफेयर हो जाए बाहर से लेना या मंथली पे करना, but still that would be in your benefit because जब आगे चलकर आप कभी लोन ट्रांसफ़र करना चाहे तो आपका ये जो इंश्योरेंस आपने बाहर से लिया हुआ है वो इंडिपेंडेंट रहेगा, यहाँ पे बिल्कुल भी वो डिस्टर्ब नहीं होगा। और जैसे जैसे आगे आप लोन भरते जाते हैं तो यहाँ पर वैल्यू डिक्रीज नहीं होती, ये वैल्यू सेम रहती है। मतलब अगर आपने 50 लाख रुपए का टर्म प्लान लिया और 50 लाख का आपका लोन भी है, तो 50 लाख का लोन आज से 10 साल बाद मान के चलते हैं 30 लाख का हो गया, तो आपकी इंश्योरेंस की कवरेज की वैल्यू 30 लाख नहीं होती है, वो 50 लाख रुपए ही रहता है। सो दैट मीन्स यहाँ पर इंश्योरेंस इंडिपेंडेंट रखने से, बैंक से Home loan प्रोटेक्शन इंश्योरेंस नहीं लो-, लेते हुए अगर आप बाहर से एक इंडिपेंडेंट टर्म प्लान लेते हैं ना, तो वो चीज़ ज़्यादा फायदेमंद होती है।